अस्सलाम उलेकुम वरेहमतुल्लाही वबराकातु हूँ हमारा आज का पैगाम है गरूर नहीं करना गरूर नहीं करना क्लास नर्शी सीनियर हम पढ़ेंगे उर्दू पेश नंबर है हमारा ट्वंटी एट हमारे सबक का उन्वान है हरूफ ज्वाद आदी ज्वाद तसावीर के नाम दो हर्फी अलफास की रीडिंग तो चलें अब हम अपना सबक पढ़ना शुरू करते हैं सब बच्चे ट्वंटी एट पेज खोलें और मेरे साथ साथ सबक पढ़ना शुरू करें सबसे पहले हम हरूफ के नाम सिखेंगे हमारा हर्फ है बच्चो ज्वाद क्या है ज्वाद ज्वाद के उपर एक नुक्ता ज्वाद के उपर क्या है एक नुक्ता जी बच्चो ये सुर्ख रंग में क्या है ज्वाद हर्फ हमने क्या पढ़ा ज्वाद जी ज्वाद ये हैं हर्फ जौाद की आदी शकल यानी आदी जौाद क्या है ये आदी जौाद आदी जौाद पर भी एक नुक्ता होता है जौाद आदी जौाद जौाद आदी जौाद बच्चो अब हमने अपने हरूफ के नाम सीखें अब हम तसावीर के नाम सीखेंगे जौाद से जाइफ जौाद से जाइफ जौाद से जरब जौाद से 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 जौा हैं जौाद आदी जौाद जौाद से जाइफ जौाद से जरब जौाद से जियाफत जौाद से जखीम तो अब हम बचों दो हर्फी अल्फास की रीडिंग करते हैं सब बचे अपनी फिंगर या पैंसिल को हर्फ के नीचे रखें और मेरे साथ साथ पढ़ना शुरू करें जौाद अलिफ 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 जौाद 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 जौ ज्वाद दाल ज्वाद जेर दाल जीद ज्वाद दाल ज्वाद जेर दाल जीद जवाद मेम, जवाद जबर मेम जम् जवाद जबर मेम जम् ज़ाद जबर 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 जौद अलीफ जौद अलीफ जा जौद दाल जौद जेर दाल जीद जौद मीम जौद जबर मीम जंब बच्चों ये हमारा अर्दू का सबक था जो हमने पड़ा मेरी वालदेन से घुजारिश है के बच्चों को सबक याद करवाया करें बच्चों से सबक सुना करें और अलिफ को वर्टिकल लिखवाया करें Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuhu